हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Vivo T14 4G में और M R Redmi Note 11 में। देखते हैं कि बेस्ट फ़ोन कौन सा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात की जाए डिस्प्ले से, वीवो में है six point forty four inch की, रेजुलेशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। इन्फिनिक्स की डिस्प्ले है सिक्स पॉइंट सेवन इंच की, रेजुलेशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। दोनों में ही आपको सिक्सटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। दोनों में आपको वाटर ड्रॉप नोच मिलती है और दोनों में ही आपको फ्रंट में ग्लास मिलता है। प्रोसेसर की बात करते हैं तो वीवो का है स्नैपड्रैगन का 680 का, सीपीयू है two point four gigahertz octa core का, सिक्स नैनोमीटर्स का फिनफेट, जीपीयू है 610 का। इन्फिनिक्स का जो प्रोसेसर है वो है मीडियाटेक का जी एटी एट का, सीपीयू है two point zero gigahertz octa core का, ट्वेल्व नैनोमीटर्स का फिनफेट, जीपीयू है जी बावन का। प्रोसेसर की क्वालिटी में इन्फिनिक्स बेस्ट है। बात करते हैं बैक कैमरा की, दोनों का है ट्रिपल, दोनों का है मेन कैमरा पचास का, फिर टू का, फिर टू का। फ्रंट कैमरे की बात करते हैं तो दोनों का सेम है, सोलह मेगापिक्सल का मिल जाता है वाटर ड्रॉप नोच के साथ में। और दोनों में आपको फ्रंट में ग्लास है, बैक में प्लास्टिक मिलती है। बैटरी दोनों में है पाँच हज़ार एम एच की, दोनों की बैटरी को आप निकाल नहीं सकते। दोनों में ही आपको फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी मिल जाता है। वीवो में आपको चार्जर मिलता है फोर्टी फोर वाट का और इन्फिनिक्स में है थर्टी थ्री वाट का। दोनों में आपको टाइप्स का सपोर्ट मिल जाता है और फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक पे मिल जाता है। वीवो में आपको रैम मिलती है चार जी बी, छः जी बी और आठ जी बी की। इन्फिनिक्स में है चार जी बी और छः जी बी की। वीवो की मेमोरी एक सौ अट्ठाईस जी बी की और इन्फिनिक्स में है चौंसठ जी बी और एक सौ अट्ठाईस जी बी की। वीवो में आपको एंड्रॉयड ट्वेल्व मिलता है और इन्फिनिक्स में है एंड्रॉयड इलेवन। प्राइस की बात करते हैं तो वीवो का है चौदह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये और इन्फिनिक्स का है बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। आपको दोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई स्मार्टफोन लेना है, अगर आपका बजट है कम और आपको थोड़ा सा बेटर प्रोसेसर लेना है तो आप इन्फिनिक्स का स्मार्टफोन ले सकते हो। अगर आपको थोड़ा सा फास्ट चार्जर का सपोर्ट लेना है तो आप वीवो का स्मार्टफोन भी ले सकते हो।